दोस्तों, आज की वीडियो में एक best loan एप्लीकेशन के बारे में आपको बताने वाला हूं, जिससे आप विदाउट income proof के loan ले सकते हैं। केवल आधार कार्ड और पैन कार्ड के नंबर पर आपको यहां से loan मिल जाता है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, चार हज़ार छः सौ छत्तीस रुपये का loan अभी एक्टिव है। इसको मुझे रिपेमेंट करना है। आपको अप्लाई किस तरह से करना है, किस तरह से आपको पैसा मिलेगा, पूरी जानकारी आपको वीडियो में आगे देने वाला हूँ और लाइव अप्लाई करके आपको दिखाने वाला हूँ। और लाइव अप्लाई करने के बाद पैसा मिलने के बाद आपको रिपेमेंट कैसे करनी है वो भी इसी वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ। आज की इस best loan एप्लीकेशन का नाम है true balance personal loan app. इस तरह का लोगो देख सकते हैं। इस एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसकी आप रेटिंग देखेंगे तो 4.4 की इसकी रेटिंग है। नौ लाख पचहत्तर हज़ार लोगों ने इसको रिव्यू किया है और फिफ्टी मिलियन प्लस यानी कि पाँच करोड़ से ज़्यादा लोगों ने इसको डाउनलोड करके रखा हुआ है। अबाउट इस ऐप पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मिनिमम पाँच हज़ार रुपये और मैक्सिमम पचास हज़ार रुपये तक का loan यहाँ से ले सकते हैं, जो हमें टेनर मिलेगा बासठ दिन से लेकर के एक सौ सोलह दिन का मिलने वाला है। ये एक्चुअल है। आगे आपको प्रूफ भी दिखाने वाला हूँ कि कितना आपको टेनर मिलने वाला है, किस तरह से आप अप्लाई करेंगे और कितना loan आपको खाते में मिलने वाला है। और नीचे देखेंगे एग्जाम्पल वगैरह दिए हुए हैं, आप इनको देख सकते हैं। बात करें एलिजिबिलिटी की, तो एलिजिबिलिटी में आप इंडिया के निवासी होने चाहिए, आपकी जो उम्र है वो इक्कीस साल से ज़्यादा होनी चाहिए और आपके पास आधार कार्ड और पैन कार्ड का नंबर होना चाहिए, एक बैंक अकाउंट होना चाहिए जो कि आजकल सबके पास होता है। केवल यही डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे लगते हैं और इन्हीं के बिहाफ पर आपको यहाँ से loan मिल जाता है। एक बार इसके रिव्यू देख लेते हैं, उसके बाद इसके अंदर लाइव अप्लाई करने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रेटिंग 4.4 की है, जो कि हाई रेटिंग में आती है, पाँच में से 4.4। मोस्ट रिलेवेंट पे क्लिक कर देंगे, मोस्ट रिसेंट पे क्लिक कर देंगे और अप्लाई पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर आपको मैक्सिमम फाइव स्टार देखने को मिल जाएंगे। 90% तक लोगों को यहाँ से loan मिल जाता है। तो यहाँ पर आप आकर के देख सकते हैं, बहुत सारे आपको रिव्यू मिल जाएंगे जिनमें लाइव प्रूफ के साथ जिक्र भी किया हुआ है कि कितना loan के खाते में मिला है, कितना उनको रिपेमेंट करना है, ये सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है। तो आपको एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के लिए लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद इसको ओपन कर लेना है। एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे छः हज़ार रुपये तक का वेलकम loan देखने को मिल जाता है। दो महीने के लिए। डॉक्यूमेंट्स में आपको कुछ भी नहीं चाहिए, तो आपको अप्लाई नाउ पे क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपको अपना पैन कार्ड का नंबर लगा देना है यहाँ पर, और यहाँ पर आपको आधार कार्ड का नंबर लिखना होगा। और इसके बाद आपकी जो के वाई सी वो कंप्लीट हो जाती है। गो टू वेलकम loan पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक हज़ार से लेकर के छः हज़ार के बीच में हम loan यहाँ से ले सकते हैं। तो ओके पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको अपनी housing type, relationship type, job type लिखना होगा। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इस पेज पर एजुकेशन लेवल सेलेक्ट करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और आपकी एप्लीकेशन अंडर रिव्यू चली जाती है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चार हज़ार रुपये का loan आप यहाँ से ले सकते हैं। आपकी जो ई एम आई बनेगी तेईस सौ सत्तर रुपये की, तेईस सौ रुपये की बनने वाली है। आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, प्रोसीड पे। इस पेज पर आपको अपनी बैंक डिटेल डालनी होगी। उसके बाद रिसीव मनी पे क्लिक करना होगा।
और आप देख सकते हैं कि we will directly transfer the money into your bank account. पैसा हमारे खाते में मिल चुका है, चार हज़ार रुपये हमारे खाते में आते हैं। आप यहाँ पर पेमेंट डिटेल दे सकते हैं, चार हज़ार छः सौ छत्तीस रुपये की हमें पेमेंट करनी है। दो ई में हमें ये पेमेंट करनी होगी। आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, एक तो आप ई एम पेमेंट कर सकते हैं, दूसरा आप फुल एंड फाइनल भी पेमेंट कर सकते हैं। और नीचे आपको दिखा दूँ कि आप जितने लोगों को रेफर करेंगे तो यहाँ से आपको कुछ अमाउंट मिलती है, जैसे कि मुझे दो सौ सैंतालीस रुपये की मिली हुई है। जब आप रिपेमेंट करेंगे तो ये अमाउंट आपके यहाँ पे माइनस हो जाएगी, यानी कि इतना अमाउंट डिडक्ट होने के बाद आपको जो बाकी बची हुई अमाउंट है वो रिपेमेंट करनी होगी। तो मैं यहाँ पर रिपेमेंट करने वाला हूँ केवल ई को, तो इस पर क्लिक कर देंगे इसके सामने। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारी अमाउंट थी दो सौ सैंतालीस रुपये यहाँ पर ऐड हो चुकी है। ऐड पेमेंट मेथड पे क्लिक कर देंगे तो आप देख सकते हैं हमारे जो खाते से कटेंगे वे दो हज़ार उनहत्तर रुपये कटने वाले हैं। पे पे क्लिक कर देंगे और उसके बाद हमारे सामने तीन ऑप्शन आ जाते हैं। मैं फ़ोन पे पे क्लिक कर दूंगा और उसके बाद हमें अपने फ़ोन पे भी ले जाता है। इस पर हम अपना फिंगरप्रिंट लगा देंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो हज़ार उनहत्तर रुपये हमें रिपेमेंट करनी होगी। सेंड पे क्लिक करेंगे और आप अपना पासवर्ड डाल दें और प्रोसेसिंग पेमेंट आप दे सकते हैं। हमारी जो पेमेंट है वो कंप्लीट हो चुकी है। अभी अपडेट भी हो जाएगी एप्लीकेशन के ऊपर। तो ऑर्डर रिसीव्ड, हमने इनकी पेमेंट कर दी है। अभी पता लगेगा कब तक हमारी ये सक्सेस होती है। ओके पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे जो पहले दो ई दिखा रहा था, अभी हमारी केवल एक ई पेंडिंग है, वो है 15 अगस्त 2022 को। तो इस तरह से आप इसकी रिपेमेंट भी कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि आपको अप्लाई किस तरह से करना है, किस तरह से आपको पैसा मिलता है, कितना मिलता है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगाने होते हैं और कितना अमाउंट आपके खाते में आता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई या लोन एप्लीकेशन आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करके रखें ताकि हर एक फाइनेंस से रिलेटेड वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। इस चैनल के ऊपर जो वीडियो अपलोड की जाती है प्रूफ के साथ अपलोड की जाती है। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।